नमस्कार, आप देख रहे हैं sky news global और मैं हूं आपके साथ रश्मि कुलश्रेष्ठ। जातिगत जनगणना को लेकर bjp सत्तारूढ़ गठबंधन सहयोगियों के साथ साथ विपक्ष की आलोचना का भी सामना कर रही है। ऐसे में अब पार्टी का कहना है कि वो बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में एक जून को होने वाली सर्वदलीय बैठक में हिस्सा लेगी। इस बैठक में राज्य स्तरीय जातीय जनगणना करवाने के तौर तरीकों पर चर्चा की जाएगी। जातीय जनगणना कराने के मुद्दे पर एनडीए के बीच दरार देखी गई है। एनडीए की सहयोगियां पार्टियां जदयू और हमने पार्टी पर इस कदम को रोकने का आरोप लगाया है। इस स्थिति में भाजपा के वरिष्ठ नेता और राज्यसभा सांसद को मजबूरन बयान जारी करना पड़ा कि पार्टी के बारे में ये झूठा प्रचार किया जा रहा है कि bjp जातीय जनगणना के खिलाफ है। bjp के इस बैठक में शामिल होने या ना होने को लेकर सस्पेंस लगातार बना हुआ था।
हालाँकि भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल ने बुधवार शाम को पुष्टि की कि भाजपा बैठक का हिस्सा बनेगी। संजय जायसवाल ने ट्वीट कर कहा, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक जून को सर्वदलीय बैठक बुलाई है। इसमें भारतीय जनता पार्टी भी हिस्सा लेगी। पिछले दो हफ्ते से राज्य में जातिगत जनगणना कराने के मुद्दे पर राजनीतिक बवाल खड़ा हो गया है। 10 मई को विधानसभा में विपक्ष के नेता और राष्ट्रीय जनता दल यानी कि राजद के नेता तेजस्वी यादव ने जातिगत जनगणना नहीं होने पर पटना से दिल्ली तक पैदल मार्च निकालने की धमकी दी थी। इसके बाद तेजस्वी और नीतीश कुमार ने 11 मई को इस मुद्दे पर बंद कमरे में बैठक की, जिसके बाद घोषणा की गई कि जातिगत जनगणना से संबंधित सभी मापदंडों पर चर्चा के लिए एक सर्वदलीय बैठक बुलाई जाएगी। जातीय आंकड़ों को सार्वजनिक कराने की मांग करते हुए सालों बिताने के बाद राजद और जदयू के नेता हाल ही में इस बात पर सहमत हुए हैं कि उन्हें राज्य स्तर पर इसके लिए प्रयास करना चाहिए। इन दलों ने तर्क दिया है कि 1931 में अंतिम बार की गई जातियों की गिनती इस बात का सही आकलन देती है कि कैसे जातीय संख्यात्मक रूप से तैयार हैं और कोटा से किन समूहों को सबसे अधिक और सबसे कम लाभ हुआ है।